नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंखिता पाल और आप सभी का हमर्चतिसगर में स्वागधरू करते हैं खब्रों के तरफ गोरिला पिंडरा में चल रही हर घर नल जल योजना के तहत में नगर पंचायत हो या फिर ग्राम पंचायत हर जगह पर इसका काम पिछले कई सालों से चल रहा लेकिन अभी तक आधिकतर छेत्र में इससे पानी नसीब नहीं हुआ है तो वहीं नगर पंचायत मर्वाही की नगरवास्यों ने जल जीवन मिशन कार्य में ठेकेदारों की मनमानी रवय से परिशान होकर अनुविभागी राजस्वाधिकारी के पास में गुडव और साथ ही सडको को पाइपलाइन बिछानी के लिए भी ठेकेदार की तरफ से बिना अनोसी की तोड़ा तो गया है लेकिन उसकी समय अब धी रहते रेपेरिंग नहीं कराई जाती है जिससे आए दिन यादता है आप जो है वो बाधित होता है और साथ ही इस पर काफी तरीक जो भी काम किया गया है सबसे पहले कि यह जल जल अनल जल हर और जल योजना में सरकार की ऐक अच्छी योजना पर ठेकेदार दोला मन-मानी किया गया है पहले सो जो भी इनके डोला काम किया । इसको बादिब कर दी है, इसको काट दी है, हर लोग जल पानी के लिए परिशान है, इसी तरह का गज दी रहा कुई कि जिन्यकारी के दीन कराना है, क्या चाहते हैं अप लोग सासन पर सासन से, अच्छा फिर भी क्या मांग रखते हैं सासन पर सासन आप एक्छा पानी तो जीवन का सबसे बड़ा हमूली चीज है पानी तो सबको आवश्यक्ता है वही चीज है सुवे से नहीं मिल रहे हैं लोगों को तब किपली बड़ी जीवन में तख्रीफ देख जल से जल ठीक किया आप एक्छा रखते हैं अपर इनकी मनमानी कुछ भी नहीं आज नहीं यहां पूरे मुहलमे के लूग परिशान पानी के दिखाई गया थी उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं थी कोई पानी के संकट नहीं था हमारा नगर पंचायत में पुरी कव से पानी जहें प्रयाप्त मि कोई सिकायत नहीं थी प्रंत जो पीएची के द्वारा नल जल यूजना के तहर जो कारिक किया जा रहा है यहां पर ठेकर घ्राम पंचायत के समय से मिला हुआ है उनके द्वारा जो है जब खोदा जाता तो हमारी पाइपलाइन को तोड़ दिया जा रहा है अभी चार- जाना के पास जो है पाइपलाइन है जो की वार बार टूट रहे हैं उसको जो हमने सुधारने के लिए एश्डियो पीची को जो है लगाता पाज दिसम संपरक में है कल मैंने उनको वाटसब भी किया है विडियो बनागर परन्तों अभी तक उनके द्वारा जाना नहीं किय और मैं चानूगा कि प्यच्छी इसको जाए जब से जब इसको सुधारे पाली की किल्यवे दोर हों इस मरवाहे नगर पंचायथ में है यह वार नजल योगना का नकिया जारा है यह नहीं प्रकार नहीं दिया जाता है ना उनकी इंजिनियर आते हैं, ना उनका इस्टियों यहां पर आके काम देख रहे हैं, कि आफिर किस हिसाब से चल रहा है, मरवाई यह नगर पंचाइद एरिया है, घनियाबादी है, आप यहां देखें हुए कि मरवाई नगर पंचाइद में जितने भी नल जल योगना के तहार जो भी गठा खोदा गया है, कहीं पर इस्टेट हाईवे के वगल में गठा खोदा गया है, वेरिकेटिंग ने की गई है, कोई भी गाड़ी आए, इस गड़े में भुश सकती है, यहां पर पाइप लाइन थी ग्राम पंचाइद की, इसको सतिद्रक कर दिया गया है, आगे ख़ोद रहे हैं, पाथ रहे हैं, खोद रहे हैं, और ऑफिर खोद रहे हैं, महतमा गांधी वाड़ और मंगल पण्डे वाड़, दोनों वाड़ में आघ किछले एक हफता से बानी की सप्लाइन नहीं होते है को परेशाँ चरेगा, यह परेशान निरदेश के को है, क आज इनके विवारा जो काम करना था कि फाइब लाइन विषाना है उसमें रेट की फिलिंग करना है यह नहीं करते हैं यह शीधे लूस वाइल से फिलिंग कर देते हैं और वैस्त इसको ढांक मून देते हैं और वाठ वाज अब हथों से यही काम कर रहा है पूरी अविवास्ता के ताहत काम किया जा रहा है, मनमानी के ताहत पुरा ब्रस्ता चारिस में किया जा रहा है, इसके लिए हमने कलेक्टर को ज्यापन भी HDM के मार्फर देजा हुआ है, उसमें अब देखें, कब तक कारवाई होती है। सरसीवा धानाच्षेत्र की पेंडरावन बालपूर मोड के पास में चाकुबाजी की घटना सामने आई है। यह विचारा कि घायल यूवक अपने दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने के ले गया था। जहां आरोपी भी मौझूद था। आरोपी ने पिकनिक इस्तल पर मतन सबजी को लेकर वाद विवाद किया था। इसके बाद घरवापसी के दुरान आरोपी ने कार को रुकवा कर सब्जी काटने वाले चाकू से हमला कर दिया। 34 गल्ड राज की 24 वी वर्षकाट और दिवाली के अफसर पर सीम विष्णोदेव साई ने प्रदेश वासियों को बढ़ाई दी। साथी नया राइपूर के एकात मुपत पर आयोजित 11000 दीपों के प्रजवलन करिकम में शामिल हुए। उन्होंने मंत्रों चारण के बीच में विधिविधान से दीप प्रजवलिट किया और कारिकम में उपस्तित लोगों से सीम साय ने कहा कि यह आयोजन राज की संस्कृतिक धरोवर और एक्ता का प्रतीक है। जिसमें 36 गड़ की संस्कृति को प्रदर्श्वित किया गया है और दीपों की रोशनी से नई उर्जा और उत्सहा का संचार हुआ है। कि राज के गौरब को बढ़ाएगा। इस अफसर पर उप्मुक्मंत्री आरुन्साओक भी मौके पर मौजूद रहे हैं। कि आज बड़ा सुभा का मिश्य है कि दिपों सो हम लोग मनाई रहे हैं। कि राज के पर दिपावली की सुभकामना है। और आज एक नॉम्बर है हमारे चटिजगर राज का सापना दिवस। तो समझ चटिगर वासियों को चटिगर राज इस सापना दिवस की भी बहुत बहुत बधाई सुभकामना है। और आज के इस उसर में चटिजगर के निर्माता भारत रत्न हमारे देश के पूरो प्रधान मंतरी सरध्याटल विहारी बाजपी जी को शक्तिजगर के तीन करोड कंटा के तरब से लमन करते हैं और उन्होंने जो विकास सोचा था कि शक्तिजगर के निर्माण से यहां के अनुसुची जाती, जन जाती, OBC, सभी वर्ग, किसान, मजदूर, महिला, युवा सबका विकास हो, उनका अशिरवाद हम लोग को मिलता हैं ताकि उनके सपने को हम लोग साकार कर पाएं और इस एतिहासिक छण में आज एकात्म पत में 11,000 दिये जलाए हैं और शदिगड़ की कुसाली की कामना किये हैं और अच्छी आतिसवाजी भी हुई है खवर राहएपुर से है जहां पर सियम विश्णो देव साय ने नवा राहएपुर में सफाई कर्मियों के साथ दिवाले तहवार मनाया और उन्हें अपनी ओर से मिठाई और उपाहर दिये इस मौके पर मुक्यमंत्री ने सफाई कर्मियों के बच्चों को बड़े अपनत्व और इस नहीं भाव से दुलारा और उन्हें चौकलेट प्रदान की इस दुरान मुक्यमंत्री और वधायक भी मौके पर मौझूद रहें मुक्यमंत्री विश्चों देवसाई ने राज सापना दिवस के मौके पर एकात्म पत्मे 11,000 दिपों के प्रजुरन कारिक्रम शामिल होने के लिए नवा रायपूर जा रहे थे और इसी बीच में CBD स्टेशन के पास सफाई कर्मियों को देखकर मुक्यमंत्री रुके और उनसे मुलाकात की और दिवाली की बढ़ाई और शुब कामनाय दिए हैं मुक्यमंत्री ने इस अफसर पर सफाई कर्मिचारियों को भी अपनी और से मिठाई और उपाहर दिये खबर विलादपुर से हैं जहां पर चत्यसगर राज इस्तापना दिवस पर पूरे जिले में दिवाली की तरह दीब जलाकर राज निर्मार की खुशियां मनाई गई हैं इसी कड़ी में अर्पा रिवर व्यू में 10,000 दीब जलाए गए हैं और कलेक्टर अबनी शरन एस्पी रजने सिंग भी इस कारिक्रम में आम नागरिकों के साथ में शामिल हुए हैं और एक साथ में 10,000 दीपों के श्रंखला से रिवर व्यू जगमक होग उठा और साथ ही नैना भी राम द्रश ने भी सबको आकरशित किया एज़रान नगर निगम कमिशनर समेथ आला प्रशासने का दिगारी भी मौझूद रहे और साथ ही राजनिर्मार की बधाई एवं शुप कामनाए भी दी गए जैसा कि आज की दिन ही हमारे देश में तीन स्टेट बने थे शत्तिजगर्ण धारखंड और उत्राखंड आज हमारा शत्तिजगर्ण सबसे स्रेश्टों सबसे उपर इस रेड़ी में आ चुका है अचुकि हमारा प्रदेश है हमर शत्तिजगर्ण सबसे बढ़ियां शत्तिजगर्ण तो आज के दिन आप सभी को मैं इस स्थापना दिवस पर भीर सारी बधाई देता हूं सुब कामनाए देता हूं और सबसे अब तिएग अपने जीवन में सफलों और इस प्रदेश की प्रगती में प्रदेश की उन्नघी में अपना महत्यपोण योगनान ले हमारे वदें युवा को हमारे प्रद्दू क Reynoldsские नोजवान सभी अपनी पूरी स्ट्रेंध्रंग के साथ अपने अपने आपको शप किसे प्रदेश तरख्य कर रहा है और अपना युगदान ने मैं इसी के साथ अपनी वाड़ी को विराम लेता हूं एक बर फुना आप सभी को बहुत बहुत पहुत है जैसा सभी को पता है शक्तिजगर्ण राज्य को 24 साल पूरा होने के साथ 25 वर्ष में प्रवेश कर रहा है जैसा कि एसी साथ आप ने भी बताया एक नवंबर दोहजार को 36 गठन हुआ था और इसके साथ साथ दो अले राज्य का भी गठन हुआ था आज का दिन ऐसा है कि हम लोग अपने राज्य की जो लब्दी है 24 साल की हम उसको याद करें अगर हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो ऐसा लगता है कि 24 साल में 36 गठन विभीन सोपानों को प्राप्त करता हुआ प्रगती के पर पर लगातार अग्रिसर हो रहा है राजियोसाब सका है और रायपूर में तीन दिन राजियोसाब होना है 4, 5 ओर 6 नव्वंबर अपनी दिले में 5 नव्वंबर का योजन होना है जो होगा राजियोसाब कि तेमार के रुक में मनाने की पच्के उत्य हिए होता है कि हम लोग प्रदेश में महिलाओं के आर्थिक स्वालंबन और उनके स्वास्त और पोशोड इस्तर में सतत सुधार परिवार में उनकी नर्णयक भूमी का सुधन करने हिटू महतारी वंदन योजना लागू किये जाने के बाद में महिलाओं में खासा उत्सहा देखने को मिल रहा है पूरी खबर देखें सिपोर्ट में समाज में महिलाओं के प्रति भीरभाव असमानता और जागरुपता की कमी को दूर करने और स्वास्त्य और पोशन इस्तर में सुधार करने और आर्थिक स्वावलंबन और सास्रक्ति करण को बढ़ावा देने के उद्देश से मंत्री परशद ने संपूर् च्छति दर में महतारी बंदन योजना लागू के जाने का निर्डे लिया था जिसके अंतरगत पात्र विवायता महलाओं को प्रति माह एक हजार रुपए की वित्य साहता प्रदान की जाती है जिसको लेकर महलाओं में खासा उत्साहत देखने को मिर रहा है महलाओं इस य बिश्नुदेव साह सरकार का धन्यवाद किया है योजना को लेकर जब हमारी टीम ने पंचायत में महलाओं से जब बात की तो महलाओं के चेहरे में एक खुशी की जलक दिख रही थी और महतारी बंदन योजना को लेकर माताओं और बेहनों ने कहा कि महतारी बंदन योजन के तहर जिस तरीके से हर माहारे खाते में हजार रुपया विश्णुदेव साय की सरकार दे रही है जिससे हम अपने पती के उपर निर्वर न रहकर छोटे मोटे खर्चे तोयम के खर्चे और बच्चों के पढ़ने लिखने में भी पैसा को खर्च कर रहे हैं गौरतलब है कि योजना से महलाओं को हर महीने में एक हजार रुपय की आरतिक गाहता मिल रही है इससे महलाएं अपनी देने कावशकताओं को पूरा करने में सक्षम होई है महतारी बंदन योजना और असरदार बनाने के लिए महतारी बंदन मौवाइल एप का भी शुबारम किया चुपा इस एप के मध्यम से हित्गरहियों को प्रतिमा हुए भुगतान और राशी इस खाते में प्राप्त हुई है, इसकी जनकारी आसानी से मिल सकेगी कि इन एक अजार रुपों से हम घर के करचे और छोटे मोटे बहर के करचे या बच्छों का पढ़ाई के लिए भी हम इन पैसों के इस्तेमाल करते हैं करें कि हम पती के ऊपर नेर्बाद ना रहके हम उन पैसों को हर जगे पे कर्च करते हैं, देखेंगे किस तरीके से ये महलाओं ने बात की है. पैसा को का का थे कहीं कुछ ताक पाल लोग लईका. अच्छा के खर्चा का खंगा खर्चा है. अच्छा. यहें तारा बाई आदे. बड़े बुर्या कला. कथ्या कल देखेंगे करते हैं, तो हमाम का थेिसरा रहें, ने हमेजाएं, वाड़े भ्याव कि आदेखेंगें, यह तो आदेखेंगे हैं? और यहां मतैमेक कही तरें। हैं, मतैंच। मतमत्तिकव बुर्या कला जवताह। अच्कलाग रहा है, खर्चा पानी कर साहना, साग सब्दी, सावुन सो जाया, अउर्ट, भर्णा पाल, मंज़ा, हंजा, तो से यहां, अच्कलाग रहा है, गर्णकार को एक ज़्जाध कर दोचा है? कर रहे हैं बच्छों की पर हाइने भी लगा रहे हैं और पती के उपर निर्भर्ना हो करके पैसों का फूछ इंप्योग कर रहे हैं पैसा मीनने से अच्छा लग रहा है हां मोजी सरकार को धन्यवाद पैसा एक हजार हर मेहनी देने के लिए धने सरीर हरिया धने भी पैसे का घर के कुछ काम करते हैं सब्जी भाजी लाते हैं अपने पती पर निर्भन नहीं रहते अच्छा लग रहा है क्रीमति गिर्जय पुराने अरी वनमन का पैसा मिल रहा है हां एक हजार महतारी उन्दक पैसा मिल जो पैसा एक हजार मिलता है उनके अपने छोटे मोते अपने पती पा निर्भाय नहां तो खोड़ के खर्चा करते हैं रासंदार या धालिनी से दश्रेंट पेसे सर्तार को मुदी सर्तार को मेरे तरब से धन्याटि को यां मिल यां ह् मिल रहा है कोईस्से झानली जेंट । कि हम्योगों का अठी दया रही थी अच्छा लाग रहा है और मैना आता है तार वैना आते हाँ भाईया वीना ता हो दानेली आतारी वंदन योगना का प्रेसा मिलता है हां मिलता है एक खजार कुछ खर्चा पानी चलाते हैं जैसे की पत्युपं निर्भन नहीं रहते सबजी अबजी खर्चा करते हैं और नीजी भी खर्चा करते हैं और मोधी चा चंदर कलड हरिया भनेली वेजना का पर सापते हैं कि यह करते हुन पर के देख घर खर्चा निक्षेती किसानी कहीं में तकेल के है कर खते हैं खताम हो जाते है ज्यादा मिल दिस्ता अच्छा लगती धन्यवादा उबढ़ाय कोशिद करें मौदी शरकार हा तो भी अच्छा है हिरे मिल अपन घर के देख तुछ समान पानी है कहमर कुछ खर्चा है करदा घर्चा मिल गार्चा इन हाँ धन्यावाद है न मुख्या मंत्री कव कई सार्वार मन के बढ़ा हावाई 2000 कर आए मार गंगा लाईरी सिवनी एक हजार घर खर्चा कि राना समान मंगा देते हुआ चामेली सिवनी कि एक हजार खर्चा पानी कर्थर घर अच्छा लगा थे धन्यमाद बढ़े बढ़ावाए पास सलत बढ़ादे में जादा नहीं कि एक हजार बिगेज भर आवे पास अंघर खर्चा कर दो आमना सांती धिल्ले प्यूनी कि एक हजार मीलता है कि खर्चा करते हैं घर में एक हजार देते हैं एक हजार घर घर खर्चा करते हैं भी यह जन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद सरकार जी को मोधी सरकार जी को माया पाल स्युनी इसना मिल गाए परसे का खर्चा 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 घर खर्चा जब ही बन सके दे लेते हैं पासा मिल इसली सरकार को धन्यवाद बहुत धन्यवाद मोधी सरकार को जुलारी पाल सिवनी एक हजार घर खर्चा भिया घर गैस बेज़ भरा था अपन जो भी लग्षिस राचान वसन डाल देखा घर जो जो देन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपको मातरी बंदन योजना का पासा मिल रहा है? इतना मिल रहा है? एक हजार आपको मातरी बंदन योजना का पासा मिल रहा है? इतना मिल रहा है? एक खर्चा है आपको मातरी बंदन योजना का पासा मिल रहा है? इतना ही नमस्कार झाल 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 झाल